वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा ने एमएससी के एडमिशन के लिए ऑनलाइन फॉर्म यहाँ पर स्टार्ट कर दिए गए हैं और इसकी जो गाइडलाइन है वो गाइडलाइन भी यहाँ पर जारी कर दी गई है। तो जो अभ्यर्थी इस यूनिवर्सिटी से एमएससी करना चाहता है जूलॉजी, बॉटनी, केमिस्ट्री और फिजिक्स के अंदर, तो इसके जो ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और इसकी गाइडलाइन भी यहाँ पर जारी कर दी गई है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि इसकी जो गाइडलाइन जारी की है उस गाइडलाइन में क्या लिखा हुआ है और फॉर्म भरने से पहले आप लोग इस गाइडलाइन को जरूर पढ़िएगा। ऑनलाइन फॉर्म किस प्रकार से आप लोग भर सकते हैं इसकी एक वीडियो मैंने मेरे चैनल पर बनाकर डाल रखी है, आप चाहो तो उस वीडियो को जाकर देख सकते हैं या फिर इस वीडियो के एंड स्क्रीन में भी आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। इससे पहले यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा एमएससी से संबंधित आगे आने वाले जो भी अपडेट है उसकी न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो आप लोग ये देख सकते हैं कि एमएससी जो बॉटनी, केमिस्ट्री, फिजिक्स और जूलॉजी के लिए जो प्रवेश संबंधी नियम है, यहाँ की कुछ मैं इंपॉर्टेंट बातें आप लोगों को बता देता हूँ। सबसे पहले आप लोगों के पास में क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, चाहे एमएससी आप लोग किसी में भी कर रहे हो, आप लोगों के पास में बीएससी के अंदर वो मेजर सब्जेक्ट के रूप में होना चाहिए। यानी कि जैसे आप लोग यदि बॉटनी से कर रहे हो तो आपके बीएससी के अंदर बॉटनी सब्जेक्ट होना जरूरी है। इसी तरह से यदि आप लोग केमिस्ट्री, फिजिक्स और जूलॉजी से कर रहे हो तो बीएससी के अंदर आप लोगों के पास में ये सब्जेक्ट होना ज़रूरी है। जिन अभ्यर्थियों ने बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी या फिर इंजीनियरिंग कर रखी है या फिर B pharma, D pharma, BSc agriculture, BSc nursing कर रखा है तो वो लोग इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो बीएससी के समतुल्य नहीं मानी गई है। फीस की यदि हम लोग यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर प्रवेश शुल्क जो आवेदन है वो तीन सौ रुपये यहाँ पर रखा गया है। अब यहाँ पर छः नंबर पॉइंट आप लोग समझ लीजिएगा, जैसे कि आप लोग अभी एमएससी फर्स्ट ईयर का फॉर्म जनवरी 2024 के अंदर भर रहे हैं, तो जब आप लोग सेकंड ईयर का फॉर्म भरेंगे यानी कि एमएससी फाइनल का जब फॉर्म भरेंगे तो आप लोग जनवरी 2025 में जब फॉर्म निकलेंगे उस समय आप लोगों को भरना है, चाहे इसके एग्जाम हुए हो या फिर नहीं हुए हो, एग्जाम हो चुके हैं लेकिन रिजल्ट नहीं आया है, फिर भी आप लोगों को यहाँ पर एमएससी फाइनल का जो फॉर्म है वो आप लोगों को जनवरी दो हज़ार पच्चीस में भरना होगा। अब आप लोगों के यहाँ पर सिलेक्शन कैसा होगा, देखिए अभी तक ये जो यूनिवर्सिटी थी वो एक एंट्रेंस एग्जाम करवाती थी, लेकिन इस बार से इन्होंने एंट्रेंस एग्जाम खत्म कर दिया गया है और आप लोगों के पास में बीएससी में कितने परसेंटेज है उस परसेंटेज के हिसाब से आप लोगों के यहाँ पर मेरिट लिस्ट बनेगी और मेरिट लिस्ट के हिसाब से आप लोगों के यहाँ पर सिलेक्शन होगा। अब यदि हम लोग यहाँ पर सीट की बात कर सकते हैं कि एमएससी में कितने सीटें हैं, तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि प्रति अध्ययन केंद्र, अध्ययन केंद्र का मतलब हो गया स्टडी सेंटर, यानी कि हर स्टडी सेंटर पर आप लोग 25 विद्यार्थी की यहाँ पर सीट रखी गई है। उसके बाद अगला पॉइंट है कि आप लोग बॉटनी, केमिस्ट्री, जूलॉजी और फिजिक्स में से किसी में से सिर्फ एक कार्यक्रम के लिए ही आप लोग आवेदन कर सकते हैं। यदि आप लोगों के बीएससी के अंदर बॉटनी भी थी, जूलॉजी की भी थी और आप चाहो कि एक समय में मैं बॉटनी में भी कर लूँ और जूलॉजी में भी कर लूँ, तो इस प्रकार का यहाँ पर फॉर्म मान्य नहीं होगा। आप लोग एक बार में सिर्फ एक डिग्री ले सकते हैं एमएससी की। उसके बाद सत्रह नंबर पॉइंट आप लोग देखिए, यदि अभ्यर्थी का जो चयन हो जाता है उसको जो आवंटन अध्ययन केंद्र मिल जाता है कि यहाँ पर आप लोगों को सीट मिल चुकी है, उसके बाद में आप लोगों को विश्वविद्यालय में जाकर यहाँ पर जो एमएससी की फीस होगी वो फीस आप लोगों को यहाँ पर जमा करवानी होगी।
बाईसवें पॉइंट के अनुसार आप लोगों को एमएससी के अंदर प्रैक्टिकल जो क्लास है वो प्रैक्टिकल क्लास भी लगेगी। अब ये जो प्रैक्टिकल क्लास है वो 80 काउंसलिंग डेज यानी कि 80 दिन तक लगेगी और हर दिन तीन घंटे आप लोगों के यहाँ पर क्लास लगेगी। और ये जो क्लास लगेगी इसमें आपको कम से कम पिचहत्तर परसेंट जो उपस्थिति है वो देना ज़रूरी है। एमएससी से संबंधित आप जब आप लोगों ने फॉर्म भर लोगे तो नई नई जो अपडेट वो अपडेट आती रहेगी, तो आप लोग इसकी जो वेबसाइट है उस वेबसाइट को नियमित रूप से देखते रहें। जब आप लोगों का काउंसलिंग के अंदर नंबर आ जाएगा तो आप लोगों को विश्वविद्यालय कोटा के अंदर जाना होगा और वहीं पर आप लोगों के जो डॉक्यूमेंट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी, वहीं पर आप लोगों की जो फीस है वो फीस वहां पर जमा होगी। अब जब आप लोग इस एमएससी का फॉर्म भर रहे हैं तो आप लोगों को एक कार्ड बनाना होगा जिसे कि हम लोग बोलते हैं एकेडमिक क्रेडिट बैंक आईडी यानी कि एबीसी आईडी कार्ड बोलते हैं। वो एबीसी आईडी कार्ड आप लोगों का बनाना जरूरी होता है। यदि आप लोगों ने अभी तक एबीसी आईडी कार्ड नहीं बनाया है तो आप लोग मेरे चैनल पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। आप लोग घर बैठे मोबाइल से या फिर कंप्यूटर से आप लोग बड़ी आसानी से एबीसीडी कार्ड बना सकते हैं। अब जब आप लोग इस ऑनलाइन फॉर्म को भरेंगे तो आप लोगों की जो डॉक्यूमेंट है उस डॉक्यूमेंट की स्वयं प्रमाणित यानी कि सेल्फ स्टेट यानी कि आप लोग प्रत्येक जो डॉक्यूमेंट है उस डॉक्यूमेंट की फोटोकॉपी निकलवा लीजिएगा और आप लोग उस पर अपना साइन कर दीजिएगा। और साइन करने के बाद में आप लोगों को जो समस्त डॉक्यूमेंट है कक्षा दस, बारह, बीएससी, जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र और भी जो कोई दूसरा डॉक्यूमेंट है आप लोगों को उसको स्कैन कर कर अपलोड करना होगा। ध्यान रखना आप लोगों को जब स्कैन करते समय आप लोगों को दोनों पृष्ठ की जो फोटोकॉपी है दोनों पृष्ठ की फोटोकॉपी को आप लोगों को अपलोड करना होगा, यानी कि जो मार्कशीट है उसके आगे का पेज भी और पीछे वाला पेज भी आप लोगों को अपलोड करना होगा। जब आप लोग पीडीएफ बनाकर फाइल अपलोड करोगे तो जैसे कि बीएससी के अंदर आप लोगों को तीनों साल की जो मार्कशीट है तीनों साल की मार्कशीट को स्कैन कर आप लोगों को अपलोड करना है। ध्यान रखना सभी की एक ही पीडीएफ फाइल बनाकर आप लोग उसको अपलोड कर सकते हैं। यदि आप लोग बीएससी के लास्ट ईयर में चल रहे हैं, फाइनल ईयर में चल रहे हैं और आप लोग एमएससी का फॉर्म भरना चाहते हैं तो ऐसी स्थिति में जब तक आप लोगों का रिजल्ट नहीं आ जाता है तब तक आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात है जाति प्रमाण पत्र। जाति प्रमाण पत्र ओबीसी, एमबीसी और एमबीसीसी श्रेणी के लिए आप लोगों को यहाँ पर जाति प्रमाण पत्र बनाना होगा और वो जो जाति प्रमाण पत्र है वो एक साल से पुराना नहीं होना चाहिए। देखिए जो जाति प्रमाण पत्र है वो इकतीस जनवरी 2021 के पश्चात का है, परंतु एक फरवरी 2023 के पूर्व का है तो जाति प्रमाण पत्र की स्वयं प्रमाणित स्कैन प्रति और शपथ पत्र की स्कैन प्रति को एक सिंगल पीडीएफ के रूप में आप लोग अपलोड करेंगे। यानी कि आप लोगों का जो जाति प्रमाण पत्र है इकतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस से लगाकर एक फरवरी 2023 के बीच का बना हुआ है तो आप लोगों को शपथ पत्र भी देना होगा। शपथ पत्र किस प्रकार का है आगे मैं आप लोगों को बता दूंगा। और यदि आप लोगों के पास में एक फरवरी 2023 के बाद का है तो आप लोगों को शपथ पत्र लगाने की आवश्यकता नहीं है। ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं, यदि वो भी आप लोगों को फॉर्म भरना चाह रहे हैं तो उसके लिए भी वो भी सेम नियम है, एक साल से ज़्यादा का पुराना ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट नहीं होना चाहिए। देखिए ये एक शपथ पत्र है, इस शपथ पत्र को आप लोग एक सादे कागज पर प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं या फिर टाइप भी करवा सकते हैं। जैसे प्रिंट आउट मेरे हिसाब से ज़्यादा बेटर रहेगा टाइप कराने के बजाय। तो इस फॉर्म को आप लोग अच्छी तरह से भर लीजिएगा। यदि आप लोगों का जो जाति प्रमाण पत्र है वो जो भी डेट बताई थी मैंने इकतीस जनवरी दो से लेकर 1 फरवरी 2023 के बीच का है तो आप लोगों को शपथ पत्र देना होगा। यदि एक साल पुराना नहीं है आपका जाति प्रमाण पत्र तो आपको इस शपथ पत्र देने की आवश्यकता नहीं है। उसके बाद में ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट यदि वो फॉर्म भर रहे हैं तो आप लोगों को इस प्रकार का एक शपथ पत्र देना होगा। तो एमएससी में जब आप लोग एडमिशन ले रहे हैं तो इसकी जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण बातें हैं मैंने आप लोगों को बता दी है। और भी यदि आपको कोई कंफ्यूजन है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इसका ऑनलाइन फॉर्म किस प्रकार से भरना आप लोग मेरे चैनल पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। यदि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा और यदि आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि एमएससी संबंधित आगे आने वाली जो भी अपडेट है वो सबसे पहले आप तक।